नमस्कार दोस्तो मैं हुआ अधिति और आप देखें DJ Light Tricks दोस्तो यहाँ पर पारलाइट अभी रनिंग कर रहा है जो कि Blender Di में है और 4-4 पारलाइट का एक एक ग्रूप बनाके हम यहाँ पर 12 पारलाइट को लगा चुके हैं और इसका फुल प्रोगामिंग वाला वीडियो अपलोड हो चुका है इससे पहले ही तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रेशन मिल जागा वहाँ से जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं दोस्तो आज के वीडियो में इसका सेकेंड पार्ट होने वाला है और इसमें आपको यहाँ पर कुछ नया एफेक्ट बनाके दि और दोस्तों के साथ सेर कीजेगा और चैनल से जोने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए चलिए दोस्तों आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो आज की प्रामिंग फिर से यहां करने वाले है DMX 512 पे और आज जो प्रामिंग करेंगे वो पेज नंबर 102 पे होगा तो दोस्तो आज की प्रामिंग स्टार्ट करने से पहले मैं बता दू जो कि यहां पर हमने चार चार पारलाइट का एका ग्रूप बना के रखा हुआ है लेंडर स्टाइल में और चारों में जो कोड डला हुआ है दोस्तों उपर वाली फरस्ट पे जल रहा है वह D001 पे है उसके नीचे वाला D0 17 पे है उसके बगल लग दिजिरो तैस और उपर वाला डिजिरो उन्तास पे है एगर मैं कोड आप लोग को दिखा देता हूं दोस इसलिए यहाँ पर A001 है अगर आपके पाला D वाले कोड पर काम करेगा तो आप D001 रख सकते हैं कोई इसू नहीं है इसके देखिए नीचे वाला और यहाँ पर हमने 12 पारलाइट यूज किया है तो दोस्तो आप यहाँ पर चार चार का गुरूप में आप 12 से ज्यादा भी पारलाइट यूज कर सकते हैं कोई इसू नहीं है बस कोड यहीं रखना है जैसे कि इस वाले कोने पर मैं दिखाया यहाँ पर तीनों ग्रूप व वहीं कोड डला हुआ है 173 49 173 49 173 49 फिर 173 49 इस टाइप में दोस्तों आगे बढ़ाते जाएगे और यहीं सेम रहेगा तो चलिए दोस्तों आज को स्टार्ट कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग को अगर पिछले वाले वीडियो आप लोग देखे होंगे तो आ यहाँ पर 101 में एड़ हो चुका है वही एक से आठ बटन तक फूल है तो यहाँ पर आप करेंगे 102 102 में कर देंगे और यहाँ पर किसी बटन को प्रेस कर देते हैं तो यह देखे सारा लाइट ओफ हो चुका है क्योंकि इस पर हम कुछ भी एड़ नहीं है तो दोस्तों आज का इफेक्ट हम एड़ करने वाले हैं मल्टी कलर जो कि कलर चेंजिंग होता रहेगा तो उसके लिए सबसे पहले हमें एक दो तीन चार चारो को स्केर कौन कर दिए और यहाँ पर इस पर कलर डाल दिए यह देखिए सब पार लाइट में सेम कलर है इससे कर देंगे मीडि तो फिसे डाउन करेंगे और तीसा कर लेंगे ब्लू यह देखिए मीडि एड थ्री उसके बाद कर देते हैं परपल कलर यह देखिए पिंक और इसको कर देंगे मीडि एड फोर फिर इस पर कलर चेंज करते हैं यहां पर कलर देते हैं गॉल्डन और इसको अफोर करदेंगे मीडि एड थ्रैंड पर फिर यहां पर हम कलर चेंज करेंगे एक आ यहां पर हम असकाइड ब्लू एड यह देखिए अस्कमानी पर कर देंगे मीडि और यहां पर एक वाइट कलर भी बना देते हैं यह देखिए बिल्कुल वाइट यहां पर एड़ कर देंगे से मीड़ी एड़ सेवन दोस्ते यहां पर एक एक असकेन का हमने खाली रखा है जो कि आठोव उस्तन नमबर है बाकी साथ में में कलर भर दिया यह देखिए फर्स्ट वाले पे है red second वाले को press करेंगे तो green तीस्टे वाले को press करेंगे तो blue चार नमबर पे है गुलाबी 5 नमबर पे है yellow छे नमबर पे है white और 7 नमबर पे sorry 6 नमबर पे sky blue और 7 नमबर पे white यह देखिए अब इस programming करेंगे लोंग प्रेस और ब्लेक आउट यानि पेज नंबर 102 में हमारा एड हो चुका है कलर बाइज प्रोगामिंग तो दोस्तों अब इस प्रोगामिंग को हम चेस में एड करेंगे तो दोस्तों इससे पहले आप देख चुके होंगे हमारे पिछले वीडियो में एक और दो चेस में प्रोगामिंग एड कर चुके थे यह देखिए एक नंबर वाला प्रोगामिंग का चेस इस टाइप से था यह देखिए फाइट कलर का रनिंग था और एक को बंद करते हैं और दूसरे नंबर का चेस में देखिए रेड कलर का रनिंग था यह दोनों को भी एड़ किये हैं यहां पर सबसे पहले प्रोग्राम को करेंगे लॉंग प्रेस है चेस नमर थ्री और बैंक में 102 एड़ करना है क्योंकि 101 में तो सिंगल रणिंग है तो 102 में हम एड़ करेंगे यह देखिए एक नमर पर रेड़ कलर अब दोस्तों आपर रेड़ कलर को हम continue दस बार एड़ कर देंगे मीड़ी एड़ यह देखिए हम दस बार एक कलर को एड़ कर दिए इससे होका किया जब हम इसे रोटसों में चलाएंगे या पाटी बगरा में चलाएंगे तो रेड़ कलर तो देड़ तक यानिकि 10 सेकेंड त साथ आठ नो दस तो दोस्तों इससे ताज से continue हमारे पास साथ कलर हैं यह देखिए सेवन में थार वाइड कलर तो हम सातों कलर को दस दस पर मीड़ी एड़ करके एड़ कर देंगे फिर से दुर्शा कलर कर चूज करेंगे और यहाँ पर एड़ करेंगे एक दो तीन चार पास छे साथ आठ नो दस यहाँ पर हम कलर चेंज करेंगे दोस्तों और फिर से मीड़ी एड़ दबाएंगे अब दोस्तों फाइनल में यहाँ पर हम आपको दिखा रहे हैं प्रोग्राम को लोंग प्रेस करना है और ब्लेकाट को एक बार दबा के निकल जाना है दोस्तों यहाँ पर हमाँ चेस नमर थ्री रेड़ी है यह देखे चेस नमर थ्री को एक बार प्रेस करेंगे और बटन को एक बार दबाएंगे और इस पीड़ वाले फीडर को उठा के और उपर छोड़ देंगे यह देखे दोस्तो यहाँ पर कलर कम से कम 2-4 सेकेंड तक रूक रहा है जो कि हम 10 पर मीडियर को दबाये थे इसी के जल्दे वरना यह कलर बहुत जल्दी जल्दी चेंज हो जाता है तो दोस्तो आज की परगामिंग कैसी लिए कमेंट में ज़रू बताएं वीडियो अचला तो वीडियो को लाइक कीजिए लाइट और साउंड वाले दोस्तों के साथ सेर कीजिए और हमाई चैनल से जो रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए चलिए दोस्तों फिर मिलते इसका नेक्स्ट वीडियो में पार्ट थिरी में तब तक के लिए जय हिंद से भारत